इंडिया में दो टाइप की यूट्यूबर होते हैं पहला टाइप जो लोग इंग्टिश में वीडियोज बनाते हैं What is up guys, my name is Angad in this video we are checking out what is the best language for you to make your videos in और दूसरे वो होते हैं जो हिंदी या फिर किसी रीजिनल लैंग्विज में बनाते हैं अपनी वीडियोज नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अंगत आज देखते हैं कि यूट्यूब पे आप जो वीडियो बनाते हैं उसकी भाशा होनी क्या चाहिए और फिर होते कुछ लोग मेरे जैसे जिनसे यही चूस किया जाता कि हिंदी में बोले और whether they should talk in English बट उमीद कुछ ऐसी है कि इस वीडियो को देखने के बाद आप चूस कर पाओगे कि आपको किस लैंगज में बनानी चाहिए अपनी वीडियोज So what is up guys my name is Zangad welcome back to the channel ये है AKS दूसरा इस चानल पर मैं वीडियो बनाता हूँ YouTube से related फिलहल तो subscribe कर दो कर नए हो यहाँ पर और like कर दो अगर प्यार आ रहा है तो अगर आपने decide कर लिया को YouTube वीडियोज बनानी है definitely पक्का से आपने सोचा होगा कि भाई English में वीडियो बनाऊ या Hindi में और जातादर YouTubers ने पहले तो English में ही शुरू किया था और कभी-कभी सोचते हैं कि क्या मैं Hindi में switch करूँ या मैं किसी और language में जैसे Punjabi, Marathi, Gujarati और भी पढ़ता है तो बस इतना बोलना चाहूंगा कि जब भी मैं Hindi बोलू इसका मतलब रीजिनल हो सकता है तो जब मैं Hindi बोल रहा हूं इसका मतलब जो भी भाशा आप बोलते हो चाहे Hindi हो चाहे पंजाबी हो, Marathi हो, Tamil हो, Telugu हो, जो भी हो तो सबसे पहले बात करते हैं कि आपको English मे पता होगा कि YouTube एक Indian website नहीं है, YouTube एक पहर की website है, जिस पर global audience जादातर English बोलती है और इस बात का सब्बूत जादातर यह है कि जब आप कुछ सर्च कर रहे हो YouTube पे तो जादातर आप English में टाइप करते हो, जो अपका phone है उसका keyboard English में होता है, जो आपका laptop है उसका keyboard English में होता है इस वीडियो को जो title भी है वो भी probably English में ही है, बट इंडिया में एक must trend चला कि हम अपनी भाशा को इतनी value नहीं देते हैं, हम भारवाली को देते हैं और हम उनी के भाशा में अपनी भाशे में लिखते हैं, मतलब ऐसे, बट इंग्लिश में वीडियो बनाने का बस ये फाइ काफी लोग English बोलते हैं और अगर आपकी वीडियो उनको interest करें तो वो समध सकते हैं, तो एक तरीके से आप अपना content अपनी वीडियो पूरी दुनिया के लिए खोल रहे हो, especially अगर आपकी वीडियो ऐसी हैं, जो कोई भी देख सकता है, for example, किसी popular phone का review, या फिर tutorials, तो English is a good option for these videos, क्योंकि दुनिया में कोई भी कहीं पे भी ये वीडियो से फायदा उठा सकता है, अब क्योंकि दुनिया में वो कहीं से भी देख सकता है, तो chance है कि आपकी वीडियो ऐसी countries में भी चल सकती है, जहां पे ads की value जादा हो, अब अगर आपको नहीं पता, तो मैंने अपनी last इंग्लिश में है, और पूरी दुनिया में देखी जा रही है, तो US में भी देखी जा रही है, तो US के ads आ रहे हैं, इंडिया में देखी जा रही है, इंडिया के ads आ रहे हैं, किसी और country में देखी जा रहे हैं, किसी और country के ads आ रहे हैं, और अगर उन countries की ad की value जादा है, त उसका ये मतलब है कि उस वीडियो से आप ज़्यादा पैसे कमा सकते हो। तो इंग्लिश में वीडियो बनाने का सबसे बड़े फायदे यहीं है कि number one आपका content पूरी दुनिया access कर सकती है, समझ सकती है number two, क्योंकि कोई भी access कर सकता है तो आपको दूसरे countries की revenue भी मिल सकती है और ज़्यादा पैसे मिल सकते हैं अब बात करते हैं English में वीडियो बनाने के नुकसान क्या है नुकसान ज़्यादा तो नहीं है, बट फरक पड़ सकते हैं उनसे काफी number one नुकसान English वीडियो बनाने का यह है कि अगर आपकी English इतनी अच्छी नहीं है कि आप खुद को शशी खरूर कि अच्छे दोस्त बुला सको तो यह मान लो कि English speaking countries में तो कम से कम शायद लोग आपको फिर भी ना समझ पाएं अंग्रेजो जितनी अच्छी English हम नहीं बोल सकते हैं, हम मान लेते हैं तो simple point यह है कि वहाँ पर criticism आ सकती है जो शायद आपको अच्छी ना लगे और English ना समझ पाना कोई बुरी बात नहीं है तो प्लीज इससे discourage मत हो दूसरा नुकसान यह है अगर आपकी target audience जो लोग आप चाहते हो कि आपसे घुले मिले वो ज्यादा तर इंडिया के हैं तो इंडिया में English speaking population इतनी ज्यादा नहीं है काफी बड़ी population है और अगर आप पूरे देश के जैसे देखो तो काफी कम लोग English बोलते हैं तो फिर यही बात आती है कि आप पाहर के लोगों के लिए बना रहे हो या अपने लोगों के लिए और अपने लोगों के लिए बना रहे हो तो उनमें से काफी यह को English नहीं आती तो शायद वो आपके कॉमेंट्स में आकर लिख दे अब बे हिंदी बोलना बटर चिकन अब क्योंकि 4-5 बार लोगों ने बोल दिया मैं बटर चिकन बहुत बोलता हूं तो मैं हर वीडियो में बटर चिकन डालूँगा तो अगर मैं थोड़ा चोटा अगर के बोलूँ तो English वीडियो का फाइदा यह है कि आप उससे ज़्यादा पैसे कमा सकते हो पर disadvantage ही है कि आपकी community नहीं बनेगी English बोलने वाली audience शायद आपको long term videos के लिए ना देखे क्योंकि वो अपना काम लेके निकल जाएंगे और Indian audience को शायद आपकी बात समझ ना हरी हो इतनी कि वो आप से relate कर पाएं तो अगर वही आपका goal है तो ठीक है अगर आपका goal है पैसे कमाना YouTube पे तो English videos are probably the right way to go but that is not exactly the case अब आते हैं भाई हिंदी पे या आपकी regional language सबसे पहले बात करते हैं फाइदे की बात देखो भाई फाइदा यह है कि हिंदी एक ऐसी language है जो अपने देश में काफी बोली जाती है और यह बोलते बोलते यह भी बोलना चांगा बहुत सारी भाषा हैं पर सारी मैं नहीं सीख सकता तो हिंदी अब एक ऐसी language है जो बहुत जादा बोली जाती है एक ऐसे country में जिसमें लोग ही इतने जादा है तो combination में होता क्या है कि बहुत सारे लोग आपकी वीडियो देख के समझ सकते है अब क्यूंकि आप अच्छा content बना रहे हो जो लोग समझ पा रहे हैं और must relate कर पा रहे हैं तो community बनाना बहुत आसान है यह सिर्फ एक example है पर आप खुद देख लो कि इंडिया में जितने भी Hindi channels हैं वो इतनी जल्दी बड़े हूँ है क्योंकि हमाने पस population इतनी है कि उसी field के जो English channels से वो इतने बड़े नहीं हुए इसके एक अच्छा example ही है कि MKBHD English channel जिसको अल्मूस्ट हर YouTuber में देखा है और हर YouTuber इसको Tech वाला भगवान मानता था अब वो इस not as big of a channel as Technical Guruji जो Hindi मिख content बना के पूरी India को साथ में लेके उपड़ चड़े जब मैं ये video बना रहा हूँ उस point पे MKBHD has 11 million subscribers अब उसी point पे अगर हम Technical Guruji की बात करें जिने सिर्फ India देखता है और India के आसपास वाली countries he has 16.1 million subscribers तब MKBHD को पूरी दुनिया में काफी लोग देखते होंगे बट Technical Guruji को पूरा इंडिया एक साथ देखता है तो इसका result ये है कि इनकी community बहुत strong है बट उसी तरफ disadvantage ये है कि इंडियन YouTube channels को पैसे कम मिलते हैं from Indian ads इस पे भी मैं एक video बना चुका था on my other channel कि मुझे एक million views से कितने पैसे मिले थे you can go and check it out पर you'll get a good idea कि वो same, same पैसे अगर US views से होते, English video से होते तो पैसे काफी ज़ादा होते अब इसका सिर्फ English से लेना देना नहीं है अगर मैं एक English video बनाओ और सिर्फ Indians देखें तो result हिंदी के बराबर ही होगा पर इंग्लिश वीडियो बना कि अगर इसको बाहर की views मिल रहे हैं तो पैसे ज़ादा मिलेंगे वैसे ही अगर मैंने कुछ करके हिंदी वीडियो बना दी लग्से photography tricks जिसमें मैंने हिंदी ज़ादा बोली नहीं है और देखने वाले को बिना audio के भी समझा रहे है और ये वीडियो यूएस में भी देखी जा रही है तो मुझे उससे भी personal जाएंगे अब इतना इंडिया, यूएस, कैनेडा करके अगर confused हो रहे हो तो आते हैं सीधा सीधा comparison पे अगर आप English में वीडियो बनाओगे आपकी वीडियो देखी जा सकती है पूरी दुनिया में जिसका मतलब है global ads which means more money बट इसका downside ये है कि आपकी community बनाना बहुत मुश्किल है क्योंकि number one इंडिया जहां आप रहते हो शायद इतने लोग English बोलते नहीं English जिन countries में बोली जाती है शायद आपकी English उतनी अच्छी नहीं कि आप वहाँ पे एक must टेरा बना सको अगर बना भी लोग तो जो लोग आपको must समझ पा रहे हैं शायद number में ही इतने जादा नहीं है और उल्टी तरफ अगर हम बात करें हिंदी में YouTube वीडियो बनाने की तो उसका फाइदा ये है कि क्योंकि आपकी community इधर की है और बहुत relatable है और हिंदी ऐसे country में बोली जाती है जिसकी population हितनी जादा है तो आप grow बहुत जल्दी कर सकते हैं आप subscribers बहुत जल्दी पास सकते हो आप views, likes अगर आप अपनी community बड़ी कर लो तो याद रखना because you're a famous चैनल आप sponsorships से वो सारा पैसा रिकावर कर सकते हो जो आप शाहिद एंग्लिश चैनल होते हुए ना कर पाते हैं So my advice to any YouTuber starting a YouTube channel और सोच रहे कि English वीडियो बना हैं हिंदी मेरा suggestion यह रहेगा अगर आपको long term growth देखनी है और आप English में इतने comfortable नहीं हो तो उस language में बनाओ जिसमें आप comfortable हो जो आपके दोस्त समझ पाए जो आपके भाई लोग समझ पाए और जिसमें आप long term वीडियो बना सकते हो और अगर आपको दोनों दुनिया का best case scenario चाहिए तो ऐसी वीडियो बनाओ जिसमें आप बोल ही नहीं रहे हो पर देख के समझ आ जाए example craft वीडियो जो होती है उसमें language की ज़रुवत नहीं है आप देख के समझ जाते हो ऐसी वीडियो पूरी दुनिया में देखी जाती है and they're quite easy to understand and इसमें आप व्यूस भी ले सकते हो subscribers भी पास सकते हो और आपको पैसे भी मिल सकते है दोन तरफ से hope इस वीडियो से थोड़ा सा clarity मिला क्योंकि थोड़ा complicated topic और काफी लोग पूछते हैं कि क्यों एक चूस करो दूसरे के उपर and this is my answer तो अगर help मिली तो बस यह दवा देना और कुछ नीची है and I'll catch you later